हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें UP TGT PGT भर्ती के बारे में, यानी कि UP TGT PGT exam को लेकर। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से टीजीटी पीजीटी 2022 का विज्ञापन निकाला गया था, लेकिन सदस्यों की कमी के चलते इस विज्ञापन की परीक्षा अभी तक देखने के लिए नहीं मिली। अब टीजीटी पीजीटी वाले छात्रों के लिए लगातार एक ही सवाल खड़ा हुआ है कि टीजीटी पीजीटी की परीक्षा कब तक देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर तब से कोई नई शिक्षक भर्ती भी नहीं निकली और अभ्यर्थी लगातार इंतजार में हैं। अब इसी को लेकर एक नई जानकारी यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है टीजीटी और पीजीटी के बारे में। कवर करते हैं, उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आप सभी को सटीक और सही जानकारी मिलती रहे। क्योंकि टीजीटी पीजीटी में सही प्रिपरेशन और अच्छे तरीके से तैयारी करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। बेशक आपको समय जितना ज़्यादा मिले वो उतना ही नकारात्मक भी हो जाता है, क्योंकि अभ्यर्थी लगातार डिमोटिवेट होने शुरू हो जाते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं होना है, क्योंकि टीजीटी पीजीटी परीक्षा के अंदर भी ऐसा ही हो रहा है। समय ज़्यादा लगने से जो अभ्यर्थियों ने तैयारी की थी वो कहीं ना कहीं अब उनकी कमजोरी बनती जा रही है, क्योंकि अभ्यर्थी ज़्यादा लंबे समय तक कॉन्सेंट्रेट होकर पढ़ नहीं पाते किसी वैकेंसी को लेकर, जब तक ये पता ना हो कि उसकी परीक्षा कब होने वाली है। अब इसी को लेकर टीजीटी पीजीटी के बारे में मैंने आप सभी को समय समय पर बताया भी था कि जितना समय आयोग में लगेगा उतना ही समय आपकी परीक्षा के लिए और बढ़ता जाएगा। सरकार ने विधानसभा राज्यसभा से तो मंजूरी दिलवा दी, लेकिन उसके बाद फिर से मामला कहीं ना कहीं थोड़ा लटका हुआ है, क्योंकि अगर सदस्यों की नियुक्ति हो जाती तो ये परीक्षा कब की आप सभी को देखने के लिए मिलती, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। अब एक बार फिर से जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाती है, जहां पे लिखा हुआ है कि स्कूल कॉलेज में अगले सत्र में मिल सकेंगे टीचर्स। और यहाँ पे बात की जा रही है प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त विद्यालय, इसके अलावा महाविद्यालयों के बारे में, यानी कि टीजीटी पीजीटी को लेकर असिस्टेंट प्रोफेसर और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में लिखा हुआ है कि इन शिक्षण संस्थानों में एक वर्ष से अधिक समय से शिक्षक भर्ती फंसी हुई है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन तक भर्ती शुरू होने की कोई उम्मीद नहीं है। अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में कितने पद निकाले थे, टीजीटी पीजीटी में कितने पद निकाले थे, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। मुद्दे की बात यह है कि ऐसे में अगर बात की जाए इस तरह की अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालय में होने वाली टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर आवेदन पूरे हो चुके हैं। इस भर्ती के लिए भी परीक्षा तिथि अभी तक घोषित नहीं हुई है। इसमें भी प्रवक्ता पद के लिए लिखित परीक्षा, इसके अलावा इंटरव्यू होना है। लेकिन जब तक आयोग नहीं बनेगा, आयोग के अंदर सदस्य नहीं आ जाएंगे और परीक्षा के लिए तैयारी नहीं करेंगे, तब तक ना परीक्षा होगी और ना ही टीजीटी पीजीटी को लेकर प्रोसेस आगे बढ़ेगा। तो ऐसे में ऐसे अभ्यर्थी जो टीजीटी और पीजीटी परीक्षा का इंतजार कर रहे हैं, अब मान लीजिए कि परीक्षा आप सभी की अगले साल ही होने की उम्मीद है, क्योंकि पूरा अक्टूबर लगभग निकल चुका है और अभी तक यहाँ पे आयोग को लेकर कोई अपडेट नहीं निकली कई दिनों से।
ऐसे में अगर नवंबर तक यहाँ पे लास्ट में नया शिक्षा सेवा आयोग नहीं बनता है तो मान लीजिए कि आपकी परीक्षा इस साल तो होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। और रिजल्ट की अगर बात की जाए या फिर नियुक्ति की बात की जाए, वो तो निश्चित तौर पर आपको फिर फरवरी और मार्च के बाद ही देखने के लिए मिलेगी। और अगर चुनाव के बीच में भर्ती फंस गई तो और ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। लेकिन अभी टीजीटी पीजीटी को लेकर जो नई अपडेट और नई जो कहीं ना कहीं जानकारी आपकी परीक्षा के बारे में, वो यही है कि अब ये परीक्षा जनवरी के बाद ही होने की संभावना दिखाई दे रही है। और अगर अभी भी आयोग नहीं बना तो फिर इंतजार करना पड़ेगा। Thank you for watching this video.